Mandsaur जिले में तेईस नर्सिंग होम के लाइसेंस किए गए थे निरस्त, फिर से बहाल करने के मिले आसार कलेक्टर से चर्चा करने के बाद। मध्य प्रदेश के जबलपुर में एक नर्सिंग होम में आग लगने के कारण एक बड़ी घटना हो गई थी। उसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी मध्य प्रदेश के जिलों में जाँच टीम का गठन किया गया और सभी निजी नर्सिंग होम की जाँच की गई, जिसमें मंदसौर में भी तेईस नर्सिंग होम में लापरवाही और कमियाँ नजर आई। उसके बाद तेईस नर्सिंग होम के लाइसेंस निरस्त कर दिए गए हैं। मंदसौर जिले के नर्सिंग होम के संचालकों में इसके बाद हड़कंप मच गया है और सभी नर्सिंग होम के संचालकों ने कलेक्टर गौतम सिंह और मंदसौर के वरिष्ठ विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया से इस विषय में चर्चा की। फिर बहाली को लेकर कलेक्टर से सभी निरस्त हुए नर्सिंग होम के संचालकों को आश्वासन दिया है कि जो आदेश दिया गया है उसको बहाल करने का कार्य किया जा रहा है। मंदसौर में ऐसे कई नर्सिंग होम बने हुए हैं जो नियम के विरुद्ध संचालित हो रहे हैं और मनमाने पैसे वसूलने का कार्य कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को इस तरफ भी गंभीरता से ध्यान देना चाहिए और जो इस तरह मनमाने प्राइवेट नर्सिंग होम के संचालक पैसे लूटने का कार्य मरीज के परिजनों से कर रहे हैं, उन पर कठोर कार्रवाई करने का कार्य भी करें। मंदसौर में कुछ ऐसे डॉक्टरों ने निजी नर्सिंग होम को शुरू कर दिया है जिनके पास अनुकूल डिग्री भी नहीं है, पर उसके बावजूद भी कई लोगों के आशीर्वाद के कारण मंदसौर में नर्सिंग होम को संचालित कर रहे हैं। डॉक्टर संजीव मेहता द्वारा मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि प्रशासन व राज्य शासन ने जो नियम व शर्तें परिपालन करने का आदेश दिया था, उसमें से दो शर्तों को पूरा कर दिया है, बस एक ही शर्त पर कार्य होना बाकी है। उसके लिए कुछ दिनों की और मोहलत दी जाए, वह भी पूरी कर देंगे। लेकिन शासन प्रशासन व निजी नर्सिंग होम के इस खेल में मंदसौर जिले के एवं अन्य जिलों के बेचारे मरीज परेशान हो रहे हैं और मरीजों को इलाज के लिए इधर उधर भटकना पड़ रहा है और कई लोग मंदसौर से बाहर भी अपना इलाज कराने के लिए जा रहे हैं। और तेईस निरस्त हुए निजी नर्सिंग होम के संचालकों ने कलेक्टर से चर्चा कर तीस दिन और मोहलत देने को कहा है। देर रात या सुबह तक सभी अस्पताल के पास ईमेल आ जाएगा, उसके बाद अस्पताल चालू करने के निर्देश हमें प्राप्त हो पाएँगे। इस तरह की बातें कही गई हैं।
जाँच के बाद हमारे को कल आदेश प्राप्त हुआ था, जिसमें करीब तेईस अस्पतालों के लाइसेंस निरस्तीकरण का आदेश प्राप्त हुआ था। आज सुबह हमारी कलेक्टर साहब से मीटिंग हुई और उस मीटिंग में निर्णय निकला कि आप लोग अपना मानवीय आधार पर उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट करी कि ये आप लोग अपने काम वापस से चालू रखें, हम आदेश स्थगित कर रहे हैं। तो अभी हमारा आदेश स्थगित हुआ है, उसके बाद हमें जैसे ही मेल आएगा उसके बाद सारे हॉस्पिटल काम शुरू करेंगे।
क्या कारण क्या माना जा रहा है?
कारण हमसे आज से एक महीना पहले करीब कारण बताओ नोटिस दिए थे तीन चार मुद्दे पर। जबलपुर जबलपुर में जो आ, आ, एक नर्सिंग होम में आग लगी थी, तो उस संदर्भ में ये मैटर आया था और उसमें जो तीन मुद्दे उन्होंने उठाए थे तो दो मुद्दे के तो करीब करीब कंप्लायंस सभी ने कंप्लीट कर लिए हैं। एक मुद्दा ऐसा है जो अभी चल रहा है और जैसे ही वो सबको कलेक्टर को हमने संज्ञान में ला दिया है कि जैसे ही वो हो जाएगा तो वो भी कंप्लीट ही है सभी।
क्या आदेश में संशोधन क्या मानते हो सकता है क्या लगता है?
हाँ बिल्कुल, कल सरकार मतलब हमने सबको अभी डाला है तो देखते हैं, संशोधन वगैरह पार्ट होना ही चाहिए, बिल्कुल होगा।
नहीं होता तो आगे क्या कदम है आप लोगों का?
अभी इस बारे में अभी कुछ भी निर्णय नहीं है, जैसा भी होगा बाद में पता चल ही जाएगा।
क्या शुभ नाम है सर आपका?
हाँ, doctor Sanjeev Mehta।
Thank you sir.